हेलो दोस्तों, Singham Again को लेके बहुत से लोग इतने गिर चुके हैं, इतने गिरे हुए हैं यार सीरियसली कि Ajay Devgn के प्रति इनका हेट दिन भर दिन बढ़ते जा रहा है। और ये लोग बोल रहे हैं कि Singham Again जो है वो Adipurush जैसी Ramayana बनने वाली है। अब इससे ज़्यादा नीचे क्या गिरना मेरे भाई। मैंने आपको पहले भी बोला था कि Singham Again is a movie. ये जो लोग बोल रहे हैं ना कि वहाँ पे Ajay Devgn वगैरह वो पूरा का पूरा Adipurush बनाएंगे, अ, कृति सेनन का जो रोल था वो करीना का होगा, Ajay Devgn का प्रभास जैसा रोल होगा, Akshay Kumar को बोला गया है कि सुग्रीव जैसा रोल मिलेगा। आ, क्या पता नहीं भाई क्या क्या, और कौन हनुमान का रोल यार मैं भूल गया, क्या रणवीर या टाइगर श्रॉफ। भाई ये लोग मेंटली डिस्टर्ब हो चुके हैं, इन लोगों पे मत जाओ, कोई Ramayana वगैरह नहीं है, मतलब कुछ भी यार। इतने लोग उस मूवी में है। मैंने पहले भी आपको बोला कि Ajay Devgn का जो सिंघम का कैरेक्टर है वो हाई लेवल पे गया है और उसको अब हेल्प की ज़रूरत है, चाहे वो सूर्यवंशी हो, सिम्बा हो, क्योंकि वो जिस टेररिस्ट से लड़ने जा रहा है, सिम सिंघम क्या था, एक नॉर्मल पुलिस ऑफिसर का कैरेक्टर था जो छोटे मोटे गुंडों को मार रहा था, लेकिन अब उसका जो अगर मुकाबला टेररिस्ट से हो रहा है तो अपना वो स्क्वाड लेके जाएगा ना उनको मारने के लिए, या ऐसा एक अकेला ही जाएगा, तो वो स्क्वाड है वो, उसका वो Ramayana Adipurush से क्या संबंध है भाई? कुछ भी मतलब हेट फैलाना है तुमको, पता है भाई तुम लोगों की जलती है कि भोला तुम चाहते थे डिजास्टर जाए, लेकिन वो नहीं गई, एटलीस्ट सेमी हिट का टैग उसको मिल गया बहुत सी जगह पे। हाँ, बॉक्स ऑफिस इंडिया ने उसको आज तक टैग ही नहीं दिया, पर जली है आप लोगों की। मुझे पता है कि जहाँ पे रीमेक्स जो मूवीज़ थी, जो रीमेक जा रही थी पिछले साल या इस साल, रीमेक कितना जा रही थी, हार्डली 30 करोड़ 35 करोड़ पे फिनिश हो रही थी। वो मूवी लगभग वर्ल्ड वाइड 125 करोड़ गई, उस चीज़ का आपको जल जेलसी है, मुझे पता है। वो कुछ भारत में 92 या 94 करोड़ गई थी। और रीमेक जो थी, अभी जो रीमेक्स की हालत हो रही है बुरी हो रही है। दृश्यम 2 थी उससे पहले जो भाई 240-45 करोड़ गई थी, आ, तो भाई उसकी भी जली है इन लोगों से, Ajay Devgn से इन लोगों की जलती। भाई जलती है तो ठीक है, लेकिन Adipurush बनेगी Singham Again वगैरह कुछ ज़्यादा नहीं हुआ ये, मतलब हाँ तुम्हें जेलसी है उसको, लेकिन लेकिन कुछ अलग टाइप का बदनाम करो ना। <laughs> वो बदनाम इस चीज़ से होगा आपको लगता है सीरियसली? भाई इतना मत गिरो। और Adipurush जैसी जो बोलने वाले हैं भाई Singham Again, मैं आपको ये बता दूं, अगर आपको पहले स्क्वाड ये वर्ड पता नहीं होगा तो पहले पता कर लो। एक टीम रहती है जब कोई बड़े टेररिस्ट को मारने को जाना रहता है, तो उसमें सूर्यवंशी, सिम्बा, सिंघम, वो सत्या और बाकी लोग अगर जा रहे होंगे तो, या फिर वो लेडी सिंघम दीपिका, तो गलत क्या है? और इसमें कौन सा Ramayana आ गया भाई, और वो भी Adipurush कहाँ से आ गया? हाँ मतलब आपने आइडिया अच्छी दी है क्या? Ajay Devgn वैसे हिस्टोरिकल फिल्म अच्छी बनाता है, मैं तो चाहता हूँ कि एडीएफ ने बनाना चाहिए Ramayana, वो तिवारी से तो शायद बेटर ही बनाएगा। चलो एनीवे, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और ऐसी अफवाहों से बचो रे, शेयर करो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा यार प्लीज़, कितना निगेटिविटी फैलाना है।